हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग हल करने वाले क्लास टेंथ के मैथ का जो चैप्टर है सिक्स त्रिभुज, ठीक है। तो देखिए त्रिभुज चैप्टर में अगर आपने प्रश्नावली को टोटल प्रश्नावली हल कर लिया है, लेकिन अगर आपने एग्जाम्पल्स को हल नहीं किया है तो ये आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए बहुत बार ऐसा हुआ है, ठीक है, ज़्यादातर ऐसा होता ही है कि प्रश्नावली में से क्वेश्चन को ना दे करके एग्जाम्पल्स में से क्वेश्चन को दे देता है, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन बताऊंगा जो कि तीन और चार नंबर के लिए भी आते हैं और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट ऐसे भी क्वेश्चन बताऊंगा जो कि छः छः नंबर के लिए आते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर फोर को नोट कर रखा है, ठीक है, मतलब उदाहरण नंबर चार को यहाँ पर हमने नोट कर रखा है, ठीक है। अब देखिए अगर आप इससे पहले वाले जितने भी उदाहरण है एक से तीन तक वो हमने ऑलरेडी बता दिया है, ठीक है। उसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और इसके पहले वाला जो प्रश्नावली आपका 6.1 है, 6.2 है, इन सभी को हमने हल करा दिया है। तो अब इसके बाद से अब आएगा आपका 6.3, ठीक है। उससे पहले का ये सब उदाहरण है, ठीक है। अब इसके बाद से जो वीडियो आएगा उसमें हम लोग 6.3 को हल करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसको हल कर लेते हैं। तो देखिए सिंपल तरीका है, इसको क्या करेंगे, यहाँ पर दिया है कि यदि पी क्यू समांतर आर एस है, ठीक है, तो सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज पी ओ क्यू समरूप है त्रिभुज एस ओ आर के, ठीक है। पी ओ क्यू ये वाला त्रिभुज इसके समरूप है, ये चीज़ हमें बताना है, ठीक है। तो देखिए सिंपल ये वाला चीज़ दिया है तो इसको हम लिख लेंगे कि पी क्यू समांतर आर एस, ये हमारा दिया है तो यहाँ पर लिख देंगे दिया है, ठीक है। इसको थोड़ा सा शॉर्टकट में कर दे रहे हैं, ठीक है, नहीं तो पहला हेडिंग डालिए दिया है, उसके नीचे ये वाला लिखिए, ठीक है, वैसे भी सही है और ये तरीका भी, ये भी सही है। तो देखिए नियम क्या होता है कि कभी भी जब दो भुजा, जैसे पी क्यू भुजा आर एस के समांतर है, ये वाला भुजा इसके समांतर है, ठीक है, तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि कभी भी दो समांतर रेखाओं में ये वाला क्या है, ये तिर्यक रेखा है, ठीक है। अब इस दोनों समांतर में ये वाला भी आपका क्या है, तिर्यक रेखा है, ठीक है। तो तिर्यक रेखा में होता क्या है कि ये वाला जो कोण है इस कोण के बराबर होगा, ये वाला जो कोण है इस कोण के बराबर होगा, कैसे, एकांतर कोण से, ठीक है। ये वाला जो कोण है इस कोण के बराबर होगा, कैसे, ये वाला शीर्षाभिमुख कोण से, ठीक है। तो इसी चीज़ को लिख देंगे कि पी क्यू समांतर है आर एस, ठीक है, तब तब कोण पी, कोण पी बराबर होगा कोण एस के, ठीक है, कैसे, एकांतर कोण, ये चीज़ आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, एकांतर कोण ये आपका, ठीक, ये ये बराबर होगा, अब ये वाला इसके बराबर होगा, तो लिख देंगे कोण क्यू बराबर होगा कोण आर के, कैसे, ये भी आपका एकांतर कोण, एकांतर कोण, समझ में आ रहा है ना। अब इसके बाद से क्या है, ये वाला जो कोण होगा इसके बराबर होगा, तो अब इसको कैसे लिखेंगे, ठीक है, तो कोण ओ बराबर कोण ओ ऐसे तो लिख नहीं सकते, तो इसको लिखेंगे पी ओ क्यू, ठीक है, कोण पी ओ क्यू बराबर होगा कोण ये वाला, तो आर ओ एस के, आर ओ एस के, ठीक है, कैसे, शीर्षाभिमुख कोण, तो लिख देंगे शीर्षाभिमुख कोण, सिंपल है, ठीक है। अब इसके बाद से देखेंगे तो इस वाले त्रिभुज का ये तीनों कोण इस वाले त्रिभुज के तीनों संगत कोणों के बराबर है, मतलब इसका संगत ये हो गया, इसका संगत ये हो गया, इसका संगत ये हो गया, ठीक है। तो तीन दोनों त्रिभुज में क्या है, दोनों त्रिभुज में तीनों संगत कोण आपस में बराबर है, ठीक है। तो हमने आपको इसी वाले आपके बुक में एक प्रमेय दिया हुआ है, ठीक है, ट्रिपल ए प्रमेय, ठीक है, तो लिख देंगे प्रमेय। अब हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें हमने टोटल प्रमेय ऑलरेडी बता दिया था, ठीक है, उस वीडियो का लिंक मैं आपको एकदम से डिस्क्रिप्शन में ऊपर ही दे दूंगा, ठीक है, वो वाला देखिएगा, उसके बाद से आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, तीनों संगत कोण दोनों त्रिभुज में बराबर है, तो लिख देंगे इसलिए त्रिभुज P O Q, P O Q बराबर होगा, मतलब कि समरूप होगा, ठीक है, बराबर नहीं समरूप होता है, समरूप होगा एस ओ आर के या फिर आर ओ एस के, कुछ भी लिख सकते हैं, उसमें आपका सिद्ध करना है एस ओ आर, तो इसलिए हम एस ओ आर लिख दे रहे हैं, एस ओ आर के, ठीक है। रीजन देना पड़ेगा ये दोनों त्रिभुज कैसे समरूप है, तो लिख देंगे कि ए ए समरूपता से, सिंपल आपका, ठीक है। तो यही चीज़ हमें ज्ञात करना था, ये हमने इजीली आपको ज्ञात करके दिखा दिया, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये वाला चीज़ आपको इजीली समझ में आ गया होगा, ठीक है। और ये वाला प्रमेय अगर आपने नहीं पढ़ा है तो आपके बुक में ही दिया हुआ है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ट्रिपल ए, ए मतलब कि तीनों कोण, एंगल एंगल एंगल, ठीक है, तो ये चीज़ होता है। अगला देखिए, अब देखिए पांचवा, ठीक है, इसमें कह रहा है कि कोण पी ज्ञात कीजिए, ये वाला हमें कोण बताना है कि ये कितने डिग्री का होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहला काम क्या करेंगे कि इसमें देखिए अगर हम कोण को देखें तो केवल दो ही कोण दिया है, इसमें पूरा सफा चट है, मतलब कुछ भी नहीं दिया है, लेकिन भुजा इसमें भी तीनों दिया है, इसमें भी तीनों दिया है, ठीक है। तो हम पहले देख लेंगे कि क्या इसका जो भुजा है, संगत भुजाएं हैं वो आपस में बराबर हैं क्या, ठीक है, संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर है, तो इसको लिखेंगे इस तरीके से कि सबसे पहले इसमें देखेंगे कि छोटे वाले में सबसे बड़ा कौन है भुजा, छोटे वाले में सबसे बड़ा ये है ना छः, तो लिखेंगे बी सी बी सी बटे में, अब बड़े वाले में सबसे बड़ा कौन है, तो ये बारह है, तो पी क्यू लिख देंगे, पी क्यू बराबर में। अब इसके बाद से, अब इससे थोड़ा छोटा कौन है, तो ये वाला ले तीन दशमलव आठ, मतलब कि ए बी, ए बी। अब इसमें इससे थोड़ा छोटा कौन है, तो ये वाला तीन दशमलव छः, मतलब कि आर क्यू, आर क्यू. अब इसके बाद से लास्ट में क्या बचा है, ए सी बचा है, ए सी ले लेंगे। इधर आपका आर पी बचा है, तो आर पी ले लेंगे, ठीक है। आप सबका मान रख देंगे, तो बी सी का मान कितना है, छः है, पी क्यू का मान बारह, ए बी का मान ये तीन दशमलव आठ, और उसके बाद से आर क्यू का मान सात दशमलव छः, ए सी का मान तीन रूट में तीन, फिर आर क्यू का मान ये वाला सॉरी छः दशमलव छः रूट तीन है, ठीक। इससे आपका ये कट जाएगा और इससे ये कट जाएगा, ठीक है, इससे आपका ये कट जाएगा। छः से जब ये वाला कटेगा तो आपका बचेगा एक बट्टा दो, इससे जब ये कटेगा तो बचेगा एक बट्टा दो, अब तीन से तीन दूना छः, इसका भी बचेगा एक बट्टा दो। तो हमने इसमें क्या देखा कि इन जो इनकी जो संगत भुजाओं का अनुपात है ये सभी सभी आपस में बराबर है, ठीक है। तब हम कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी मतलब कि ये वाला त्रिभुज समरूप है त्रिभुज पी क्यू आर के, ठीक है, या फिर आर पी क्यू के, पी क्यू आर के। कैसे? इनके सभी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर है, मतलब कि ट्रिपल एस है, ठीक है। तो भुजा को हम इंग्लिश में कहते हैं साइड, ठीक है। तो साइड साइड साइड, तो यस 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 समरूपता से, समरूपता से, ठीक है। अब इसके बाद से एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, वो क्या है कि समरूप त्रिभुज के संगत जो कोण होते हैं वो भी आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, इसको इस शेप को अगर देखेंगे तो ये वाला भुजा थोड़ा सा इस तरीके से थोड़ा सा आगे भागा हुआ है, ठीक है। इसमें ये वाला भुजा थोड़ा सा आगे भागा हुआ, मतलब कि ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर है। ये ऊपर है, मतलब कि कोण आर आपका कितना हो जाएगा, अस्सी डिग्री का ये तो हो जाएगा, ठीक है। अब ये वाला जैसे कि ये और ये तो मान लीजिए बराबर हो गए, इसका संगत कोण ये होगा, इसका संगत कोण ये होगा, उसी तरीके इसका संगत कोण ये वाला होगा, ठीक। अब हमें ज्ञात करना है कि कोण P कितना होगा, ठीक है। तो चलिए, हमें पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। तो कोण ए प्लस में कोण बी प्लस कोण सी बराबर में 180 डिग्री होता है। कोण ए का मान 80 डिग्री, कोण बी का मान 60 डिग्री, तो कोण सी का मान हमें निकालना है 180 डिग्री, ठीक है। आठ छः चौदह, एक सौ चालीस को इधर भेज देंगे तो कोण सी बराबर कितना हो जाएगा, 180 माइनस का 140, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा, 40 डिग्री, ठीक। तो कोण सी आपका कितना निकला, 40 डिग्री, ठीक है। तो हमने आपको क्या बताया था कि समरूप त्रिभुज के संगत कोण और संगत भुजाएं आपस में बराबर होता है, तो कोण सी बराबर कोण पी, ठीक है। ये चीज़ कैसे है, तो हम लिख देंगे समरूप त्रिभुज के संगत कोण, समरूप त्रिभुज के संगत कोण, ठीक है। तो यहाँ पर कोण सी कितना है आपका 40 डिग्री है, तो कोण पी आपका 40 डिग्री हो जाएगा, इसलिए कोण पी बराबर 40 डिग्री, सिंपल आपका आंसर हो गया, ठीक है। ये तरीका होता है इसको हल करने का। अगला देखिए, अब दोस्तों यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। तो इसमें क्या है देखिए, ओ ए इंटू ओ बी, ठीक है, ओ सी इंटू ओ डी। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर गुणे है, ठीक है, ये दोनों क्या है, ओ ए और ओ बी गुणे में है। अगर हम इसको इधर भेज दें, बराबर की इधर जाएगा तो भाग करने लगेगा। इन दोनों में से अगर किसी को इधर बुलाएं तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, बराबर की इधर आएगा तो भाग करने लगेगा। क्यों, क्योंकि ये आपस में दोनों गुणा कर रहे हैं। तो इसको ऐसे लिखेंगे, तो ओ ए, ठीक है, ए ओ या फिर ओ ए कुछ भी लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है। इधर से हम क्या बुला लें, ओ डी या फिर सी डी, जिसको मन करे वो बुलाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ओ डी बुला लेते हैं। तो चलिए ओ डी हमने बुला लिया, ठीक। अब इसके बाद से ओ डी तो हमने बुला लिया, इधर क्या बचा है, ओ सी बचा है, तो ओ सी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। अब इधर क्या बचा है, तो इधर हमारा ओ ए तो यहाँ पर है, ओ बी बचा है, तो ओ बी को हम इधर बुला लेते हैं, तो ओ बी भाई साहब इधर आ गए, ठीक है। ये चीज़ क्या है, ये ऑलरेडी यहाँ पर क्वेश्चन में ही दिया है, तो लिख देंगे कि दिया है। अब ये चीज़ भी अगर नहीं लिखते हैं तो फिर आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। ये आपका इसी में दिया है तो लिख दिए दिया है, ठीक है। अब इसके बाद से देखिए क्या करेंगे, इसमें हम देख रहे हैं कि ओ ए और ओ डी जो भुजा का अनुपात है, ओ ए कहाँ पर है, ओ ए और ओ डी, ये वाला ओ डी, इस भुजा का जो अनुपात है, ये दोनों भुजा ओ सी और ओ बी के बराबर है, ठीक है। ओ सी और ओ बी के बराबर, मतलब इन दोनों भुजाओं का अनुपात इस भुजा के अनुपात के बराबर है, ठीक है। तो मतलब कि हमें दो संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर मिल गया, इसका, इसका, इसके, इसके अनुपात के बराबर है। ये चीज़ क्लियर हो गया। और इसके बाद से इसमें हम देखेंगे तो ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो, क्योंकि यहाँ पर क्रॉस हो रहा है, ठीक है। तो ये वाला कोण इस कोण के बराबर होगा, तो लिख देंगे कि तथा तथा कोण ए ओ डी, ए ओ डी बराबर होगा कोण सी ओ बी के, सी ओ बी के, ठीक है। कैसे? शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है, लिख लीजिएगा कोण। तो ये चीज़ हो गया। अब हमने आपको क्या बताया था कि अगर दो संगत भुजा और एक संगत कोण अगर आपस में बराबर है तो ये वाला त्रिभुज इस त्रिभुज के क्या होगा, समरूप होगा, ठीक है। तो लिख देंगे कि इसलिए त्रिभुज ए ओ डी, ए ओ डी समरूप होगा त्रिभुज सी ओ बी के, सी ओ बी के, ठीक है। कैसे समरूप होगा? तो दो संगत भुजा और एक संगत कोण बराबर है, तो दो संगत भुजा है ना, तो यस ए यस, दो संगत भुजा और एक संगत कोण, समरूपता से, समरूपता से ये हो गया, ठीक है। अब इसके बाद से आता है मेन चीज। हमने आपको क्या बताया था कि समरूप त्रिभुज के संगत कोण और संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होता है, ठीक है, और इसके संगत कोण भी आपस में बराबर होते हैं। तो इसका संगत कोण ये हो जाएगा, इसका संगत कोण ये हो जाएगा, इसका संगत कोण ये हो जाएगा, ठीक है। तब हम कह सकते हैं कि कोण ए, ठीक है, और कोण, अच्छा कोण ए और कोण सी कह रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या है, देखिए इसमें मान रखा है, इसमें तो दिया नहीं है कि ये वाला इसके संगत है, ठीक है, लेकिन इसमें ये चीज़ कह रहा है कि ये वाला जो संगत कोण, इसका जो कोण ए है कोण सी के बराबर है और कोण बी है वो कोण डी के बराबर है। इसमें ऑलरेडी कह रहा है, मतलब कि इसका संगत कोण ये है, बी का संगत कोण डी है, बी कहाँ पर है, बी का संगत कोण डी है, ठीक है। तो इसमें हम कह सकते हैं कि ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप है, तो समरूप त्रिभुज के संगत कोण आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे तब कोण ए बराबर होगा कोण सी के और कोण बी बराबर होगा कोण डी के, ठीक है। अब रीजन भी देना पड़ेगा कि आखिर मैं ये कैसे, तो लिख देंगे कि समरूप, समरूप त्रिभुज के संगत कोण, बस इतना लिख देते हैं, आपका मामला क्लियर, एकदम से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको इजीली क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां, ठीक है। तो इसमें कैसे क्या करेंगे, कह रहा है कि नब्बे से नब्बे सेंटीमीटर की लंबाई वाली एक लड़की बल्ब लगे एक खंभे के आधार से परे, ठीक है, मतलब जहाँ पर खंभा लगा है उसके उधर, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर एक खंभा है, ये हमने एक खंभा बना लिया, ठीक है, आपके बुक में फिगर बना हुआ है, ये हमने एक खंभा बना लिया, ठीक है। खंभा के परे, परे का मतलब कि यहाँ पर खंभा पर पहले खड़ी थी एकदम से यहाँ पर, अब इससे दूर हो रही है, ठीक है, दूर इस तरीके से दूर जा रही है। तो इसमें कह रहा है कि कि 90 सेंटीमीटर लंबाई लंबाई वाली एक लड़की बल्ब लगे एक खंभे के आधार से परे 1.2 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चल रही है, ठीक है, चाल से यहाँ से धीरे धीरे चलते जा रही है, चलते जा रही है। मान लीजिए कि यहाँ तक ये चलती है, ठीक है, चल रही है। यदि बल्ब भूमि से यदि बल्ब भूमि से 3.6 मीटर की ऊंचाई पर है, मतलब कि यहाँ पर अगर बल्ब लगा है भूमि से 3.6 मीटर है, चलिए लिख लेते हैं कि 3.6 मीटर, ठीक है, मीटर में ध्यान रखिएगा, तो मीटर की ऊंचाई पर है, तो 4 सेकेंड बाद उस लड़की की छाया की लंबाई, ठीक है, मतलब कि यहाँ से 4 सेकेंड तक चलते चलते मान लीजिए यहाँ पर आ गई, ठीक है। अब पूछ रहा है कि यहाँ पर आ गई, जैसे 4 सेकेंड तक यहाँ से चलना शुरू किया, 4 सेकेंड बाद मान लीजिए यहाँ पर पहुँच गई, ठीक। अब पूछ रहा है कि पहुँच कर यहाँ पर जब खड़ा होती है तो इसकी परछाई यहाँ से यहाँ तक की कितनी होगी, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर खड़ा है तो इसको सबसे पहले इस तरीके से बना देते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पर ये लड़की खड़ी है, इसकी हाइट कितनी है, 90 सेंटीमीटर, यहाँ से ये 90 सेंटीमीटर, ठीक है, ये सेंटीमीटर में और ये वाला देखिए मीटर में है, तो इसको भी हमें मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, या फिर इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करिएगा, ठीक। तो आगे ध्यान में रखेंगे, ए ये मान लेते हैं बी, ये सी और ये मान लेते हैं डी, ठीक है। और यहाँ पर भी एक है ना, इसको क्या मान ले, तो चलिए ई मान लेते हैं, ये हमने ई मान लिया, ठीक है। अब सबसे पहले एक काम करेंगे कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो हमें सबसे पहले ज्ञात कर लें, ठीक है। मान लेते हैं कि यहाँ पर लड़की खड़ी है और इसकी ये जो छाया है ये कितना है तो हमें नहीं पता है, तो हम मान लेते हैं कि यक्स है, ठीक है, यक्स मीटर की इसकी छाया बन रही है, ठीक है। लेकिन यहाँ से यहाँ तक हमें पता है कि 4 सेकंड लग रहा है समय, ठीक है, और चाल भी पता है कि 1.2 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चलती है, तो 4 सेकंड में कितना दूरी तय करेगी, तो इसको निकाल सकते हैं। तो दूरी निकालना है ना, तो दूरी दूरी बराबर होता है चाल चाल गुणे समय होता है, ठीक है। तो दूरी को मान लेते हैं डी, तो चाल कितना है, किस चाल से जा रही है, 1.2 मीटर प्रति सेकेंड, तो 1.2, समय कितना है 4 सेकेंड, तो 4, तो कितना हो जाएगा 4.8, ठीक है, तो 4.8 मीटर। तो यहाँ से और यहाँ तक, यहाँ से और सी तक की जो दूरी है वो कितना, 4.8 मीटर चली है, ठीक है।
अब इसके बाद से क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले कोई भी चीज़ अगर इस भूमि पर, जैसे मान लीजिए खंभा अगर गाड़ेंगे तो खंभा जब गाड़ा जाता है तो इस तरीके से ऐसे लिटा कर थोड़ी गाड़ा जाता है, खंभा एकदम से सीधा गाड़ा जाता है, मतलब कि यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा। यहाँ पर लड़की खड़ी है तो यहाँ पर भी आपका 90 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। कोई भी अगर खड़ा चीज़ है तो वहाँ पर आपका 90 डिग्री का एंगल बनेगा ही, ठीक है। तो अब इसके बाद से चलिए इसको हल कर लेते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले कि इस वाले कोण, इस वाले त्रिभुज में सबसे पहले बड़े वाले त्रिभुज का कोण बी और इसका कोण सी आपस में बराबर है, क्योंकि ये भी नब्बे डिग्री है, ये भी नब्बे डिग्री है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर ये जो आपका नब्बे डिग्री कोण है तो इसको आप कोण बी बराबर कोण सी इस तरीके से लिख दीजिए, ठीक है, या फिर आप ऐसे लिख दीजिए कि कोण ए बी और डी, मतलब बड़े वाले त्रिभुज का ये वाला कोण ए बी डी बराबर है कोण ई सी डी के, ई सी डी के, ठीक है, बीच में आ गया ना, बराबर में नब्बे डिग्री, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे कि दिया है, ये चीज़ क्लियर हो गया। अब इसके बाद से देखिए, जब इस बड़े वाले त्रिभुज को जब हम बना रहे हैं तो ये हमें कोण डी मिल रहा है, ठीक है। जब इस छोटे वाले त्रिभुज को बना रहे हैं तो भी हमें ये वाला कोण डी मिल रहा है, ठीक है। मतलब कि डी कोण क्या है, दोनों में कॉमन है, तो लिख देंगे कि कोण डी, ठीक है, डायरेक्ट लिखिए या फिर ऐसे लिख दीजिए कि ए डी बी, ऐसे लिख दीजिए ए डी बी बराबर कोण ई ई डी सी, ठीक है, छोटे वाले कोण के लिए ई डी सी, ठीक है। यहाँ पे लिख देंगे कि दोनों में कॉमन है, इसको हिंदी में कहते हैं उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ, ठीक है। अब देखिए इसके आगे आप तभी हल कर पाएंगे जब आपको पता रहेगा कि प्रमेय, ठीक है, प्रमेय हमने आपको ऑलरेडी बता दिया। देखिए सारा खेल इसमें प्रमेय का ही है। तो हमने आपको एक प्रमेय बताया था जिसमें हमने बताया था कि एक कोण आपका जब कभी भी दो कोण अगर आपस में, दो संगत कोण अगर आपस में बराबर रहता है तब हम कहेंगे कि दोनों त्रिभुज आपस में समरूप है, ठीक है। ये चीज़ हमने ये प्रमेय आपके बुक में भी दिया हुआ और हमने बता भी दिया था, ठीक है। तो लिख देंगे कि तब त्रिभुज ए बी डी, बड़ा वाला त्रिभुज ए बी डी समरूप होगा त्रिभुज ई सी डी के, ई सी डी के। कैसे? तो दो कोण इसमें, दो संगत कोण आपस में बराबर है ना, तो लिखेंगे ए ए समरूपता से, समरूपता, से। पर हमें क्या मिल चुका है कि ये जो बड़ा वाला त्रिभुज है, ठीक है, ए बी डी, ये किसके समरूप है, ये छोटे वाले त्रिभुज के ई सी डी के, ठीक है। ये चीज़ इतना क्लियर हो गया। अब इसके बाद से देखिए, हमने आपको बताया था कि समरूप त्रिभुज की जो संगत भुजाएं होती हैं और संगत कोण होते हैं ये आपस में बराबर होते हैं, ठीक है। तो कोण से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें मामला इसमें सारा है भुजा का, ठीक है, मतलब ये वाला भुजा बताना है। तो क्या करेंगे, इसका संगत भुजा ये हो जाएगा, इसका, ठीक है, जैसे नीचे है इस बड़े वाले त्रिभुज का नीचे वाला ये भुजा किसके संगत भुजा के बराबर होगा, तो इस छोटे वाले त्रिभुज के नीचे वाले के, ठीक है। तो इसको हम इस तरीके से लिखेंगे कि सबसे पहले छोटे वाले से करते हैं, तो ई सी तो, तो लिखेंगे, इसलिए त्रिभुज ए बी डी समरूप है ई सी डी के, ठीक है, इसलिए ए ई सी तो ई सी और ए बी ए बी बराबर होगा किसके, बी डी, छोटा वाला सबसे पहले सी डी सी डी बटे में अब बड़ा वाला बी डी, तो यहाँ पर हो जाएगा बी डी के। ये चीज़ क्लियर होगा। ये चीज़ कैसे हुआ है, क्योंकि ये दोनों क्या है, ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप है। अब चलिए फटाफट इसका मान रख देते हैं और इसको हल कर देते हैं। तो इसी का मान कितना है, तो ई सी कहाँ पर है, तो ई सी आपका नब्बे सेंटीमीटर। अच्छा ये एक चीज़ और, ये सेंटीमीटर में ये वाला मीटर में, तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो सेंटीमीटर को मीटर में बना लेते हैं, तो नब्बे में सौ से हम भाग कर देंगे, ठीक है, ये कट गया, तो ये आपका कितना आ जाएगा, जीरो दशमलव नौ आ जाएगा, ठीक है, नौ मीटर आ गया। तो इसी का मान जीरो दशमलव नौ, ए बी का मान तीन दशमलव छः, सी डी का मान यक्स, बी डी का मान, तो बी डी यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो बी डी में क्या है कि यहाँ से यहाँ तक तो पता है चार दशमलव आठ है, ये वाला और भी जुड़ेगा, ठीक है, ये टोटल ले करके ना होगा, बी सी और सी डी ये ये दोनों भुजा मिल करके क्या बनेगा, बी डी बनेगा, मतलब कि चार दशमलव आठ प्लस का यक्स तब जाके होगा, ठीक है। इससे आपका ये कट जाएगा, नौ ग्राम नौ, नौ चौका छत्तीस, ठीक है। तो क्या बचा, एक बटे में चार और इधर आपका एक्स बटे में चार दशमलव आठ प्लस का यक्स, ठीक है। तिरछा तिरछा गुणा कर लेंगे, ये इधर चला जाएगा, तो चार दशमलव आठ प्लस में यक्स बराबर में ये इसके साथ गुणा करेगा तो हो जाएगा चार यक्स, ठीक। इसी यक्स को इधर कर देंगे तो इसके साथ घट के तीन यक्स बचेगा, तो चार दशमलव आठ बराबर में तीन एक्स, ठीक है। अब इस तीन को हम इधर लाएंगे तो चार दशमलव आठ के साथ भाग करने लगेगा, तो ये कितना हो जाएगा, चार दशमलव आठ बटे में तीन बराबर में यक्स, ठीक है। ये आपका कटा, यहाँ जीरो लग जाएगा। अब इसको हम क्या करेंगे, काटेंगे, तो कितना से कटेगा ना, अगर ना समझ में आए तो दो से काटिए, ठीक है।
तो दो बार में चौबीस गुना अड़तालीस, यहाँ पर आपका हो जाएगा चौबीस, ये आपका हो जाएगा पंद्रह, तीन पचे पंद्रह और तीन आठ चौबीस, अभी तो कट सकता है ना तो काट लेते हैं, तीन आठ चौबीस, तीन पचे पंद्रह, ठीक है। अब इसको कर देते हैं, तो पाँच से आठ में जब भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच एक ना पाँच, बचेगा कितना तीन, दशमलव के जीरो बराबर पाँच छः के तीस बराबर में यक्स, यही इतना हमें ज्ञात करना था। तो यहाँ से यहाँ तक जो एक्स का मान आएगा वो कितना एक दशमलव छः मीटर में आएगा, ठीक है, क्योंकि सब हमें ये भी मीटर में, ये भी हमने मीटर में कन्वर्ट किया था, तो एक दशमलव छः मीटर, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा था ना कि लड़की की छाया की लंबाई, तो लिख दिए एक दशमलव छः मीटर। लड़की की छाया की लंबाई बराबर में एक दशमलव छः मीटर, सिंपल आपका आंसर हो गया।